हाय दोस्तों, आपका स्वागत है Art-gyan-kala में। आज हम पढ़ेंगे चित्रकला से संबंधित इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के बारे में, जो कि हमारे TGT, PGT, NET के जो भी स्टूडेंट हैं, जो भी इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं चित्रकला से, उन स्टूडेंट के लिए ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आइए हम पढ़ते हैं उन क्वेश्चन के बारे में। तो पहला जो क्वेश्चन है वो है चिकनकारी किससे संबंधित है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, चित्रकला, वस्त्रकला, पापकला, गृह सज्जा। तो ये चार ऑप्शन में से चिकनकारी किससे संबंधित है? तो ये हम देखते हैं चिकनकारी वस्त्रकला से संबंधित है, क्योंकि चिकनकारी जो होती है वह कपड़े पर होती है। तो कपड़े पे होती है चिकनकारी, तो इसलिए ये वस्त्र से संबंधित है, अर्थात वस्त्र कला से संबंधित है। और फिर दूसरा क्वेश्चन पे आते हैं, दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। तो ये दूसरा क्वेश्चन, जिराफ ग्रुप का प्रसिद्ध चित्र कहाँ है? जिराफ ग्रुप का प्रसिद्ध चित्र कहाँ है? तो ये ऑप्शन है सिंघनपुर, पंचमढ़ी, होशंगाबाद, रायगढ़। तो हम देखेंगे कि जिराफ ग्रुप जो है वो होशंगाबाद से चित्र प्राप्त हुआ है, तो अर्थात दूसरा सी ऑप्शन सही है। तो जिराफ ग्रुप का प्रसिद्ध चित्र होशंगाबाद से प्राप्त हुआ है। तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं। तो तीसरा ये क्वेश्चन है, नटराज की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई? नटराज की मूर्ति कहाँ से प्राप्त हुई? तो इसमें ऑप्शन है लोथल, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कालीबंगा। तो इसमें देखते हैं कि नटराज की जो मूर्ति है वो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। नटराज की मूर्ति मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। चौथे क्वेश्चन पे आते हैं। तो चौथा क्वेश्चन अजंता के बारे में है। अजंता गुफाओं का निर्माण कब प्रारंभ हुआ? तो अजंता गुफाएं जो कि औरंगाबाद जिले में, औरंगाबाद जिले में महाराष्ट्र राज्य में है। तो अजंता की गुफाओं का जो निर्माण काल है उसको पूछा जा रहा है। दूसरी सदी, पांचवी सदी, दूसरी सदी, पहली सदी और तीसरी सदी, किस सदी में बनाई गई, आरंभ हुई, प्रारंभ हुई अजंता की गुफाओं का निर्माण? तो ये चार ऑप्शन है, इसमें से हम देखते हैं तो दूसरी सदी में, दूसरी ईसा शताब्दी में अजंता की गुफाओं का निर्माण प्रारंभ हुआ। तो पांचवा क्वेश्चन पे आते हैं। तो जो देखते हैं जोगी मारा गुफा की लंबाई कितनी है? जोगी मारा गुफा की लंबाई, इसमें ऑप्शन है ए दो दशमलव दो पाँच मीटर, बी है तीन दशमलव दो पाँच मीटर, सी है तीन दशमलव पाँच जीरो मीटर और डी है चार दशमलव पाँच जीरो मीटर। तो जोगी मारा गुफा की जो लंबाई है वो आपका तीन दशमलव five zero metre, three point five zero metre इसकी लंबाई है जोगीमारा गुफा की। तो हम देखते हैं छठवें क्वेश्चन पे आते हैं। छठा क्वेश्चन है, प्रज्ञा पारमिता का चित्रण हुआ है, कहाँ हुआ है? तो किस पे हुआ है? इसमें ऑप्शन है ए कागज पर, बी ताड़पत्र पर, सी कपड़े पर और डी लकड़ी पर। तो प्रज्ञा पारमिता जो हुआ है वो ताड़पत्र पर हुआ है। सातवें क्वेश्चन को देखते हैं तो शाहनामा, शाहनामा के लेखक कौन हैं? गुलबदन बेगम, अबुल फजल, फिरदौसी, बदायूनी। तो शाहनामा के लेखक हैं फिरदौसी। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शाहनामा के लेखक कौन है? तो फिरदौसी हैं। ये शाहनामा के फिरदौसी लेखक हैं। और पटुआ कला किस राज्य से संबंधित है? आठवां क्वेश्चन है, पटुआ कला किस राज्य से संबंधित है? ऑप्शन में Bengal, B Gujarat, C Rajasthan, D Madhya Pradesh. तो पटुआ कला किस राज्य, राज्य से संबंधित है? तो ये हम देखते हैं पटुआ कला जो है वो बंगाल से संबंधित है। और नौवें क्वेश्चन पे आते हैं कि अली रजा किस शैली का चित्रकार था? अली रजा किस शैली का चित्रकार था? मेवाड़, बूंदी, बीकानेर और जयपुर। ये चार ऑप्शन है और क्वेश्चन है अली रजा किस शैली का चित्रकार था? तो अली रजा बीकानेर शैली का चित्रकार था। दसवें क्वेश्चन पे आते हैं। दसवां क्वेश्चन है चंबा क्यों प्रसिद्ध है? तो चंबा, इसमें ऑप्शन है ए रुमालों के लिए, कपड़ों के लिए, कागज पर, कागज जो बनते हैं इसके लिए, कोई नहीं। तो हम देखते हैं चंबा अधिकतर जो प्रसिद्ध है वो रुमालों के लिए बहुत ही फेमस है चंबा। ग्यारहवें क्वेश्चन पे आते हैं तो भारतीय वीनस किसे कहा जाता है? भारतीय वीनस किसे कहा जाता है? सालभंजिका को, बनीठनी को, अजंता को और मुगल को। तो भारतीय वीनस जो कहा जाता है वो सालभंजिका को कहा जाता है। और बनीठनी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत लोग कंफ्यूज हो गए बनीठनी, तो बनीठनी नहीं, बनीठनी को मोनालिसा की उपाधि दी गई है, तो भारतीय मोनालिसा बनीठनी, लेकिन भारतीय वीनस जो है वो सालभंजिका है। और बारहवें क्वेश्चन पे आते हैं तो पटना शैली की खोज किसने की थी? पटना शैली की खोज किसने की थी? पीसी मानक, ब्रुसफुट, काकबर्न और मार्शल। तो चार ऑप्शन में से ये क्वेश्चन दे देता है पटना शैली की खोज किसने की, और चार ऑप्शन में से आ जाता है। तो हम देखते हैं पीसी मानक ने पटना शैली की खोज की। तेरहवें क्वेश्चन को देखते हैं तो तेरहवां क्वेश्चन पूछता है, अमृता शेरगिल के चित्रों का विषय क्या था? अमृता शेरगिल के चित्रों का विषय, जो कि आप जानते हैं अमृता शेरगिल ग्रामीण एरिया से प्रभावित हुई थी, तो इसमें ऑप्शन भी आ जाता है कि ग्रामीण, शहरी, बाजारी और विलासितापूर्ण। तो विलासितापूर्ण भी इनके चित्रों में देखा गया है, लेकिन ये इनके चित्रों के विषय जो हैं वो ग्रामीण थे। तो चौदह क्वेश्चन पे आते हैं। इसमें चौदहवां क्वेश्चन है, विष्णु की प्राचीन प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई? विष्णु की प्राचीन प्रतिमा, तो ऑप्शन में है मथुरा, सांची, गांधार, सारनाथ। तो विष्णु की प्राचीन प्रतिमा मथुरा से प्राप्त हुई। हम मथुरा को ऑप्शन में, मथुरा है तो मथुरा को क्लिक कर देंगे। और पंद्रहवें क्वेश्चन को देखेंगे तो पंद्रहवां क्वेश्चन है, पंचतंत्र का फारसी अनुवाद है चंगेज नामा, अयार दानिश, अमीर हमजा, नल दमयंती। ये पंचतंत्र का जो फारसी अनुवाद है ये कौन सा है? तो हम देखेंगे तो अयार दानिश, ये जो अयार दानिश है ये पंचतंत्र का फारसी अनुवाद किया गया। और छठ सोलहवें क्वेश्चन पे आते हैं तो सोलहवां क्वेश्चन पूछता है, हल्लिसक नृत्य संबंधित है, कहाँ से संबंधित है हल्लिकस नृत्य? तो इसको सोलहवां क्वेश्चन पूछता है, हल्लिकस नृत्य कहाँ से संबंधित है, संबंधित किससे है? तो ऑप्शन में है बाघ, अजंता, बादामी, इलोरा। इन चार ऑप्शन में से हम देखेंगे कि हल्लिकस हल्लिसक नृत्य जो है वो बाघ गुफा से संबंधित है, बाघ से संबंधित है। बाघ जो कि मध्य प्रदेश में है और धार जिले में, तो हलिसक नृत्य यही बाघ गुफा से संबंधित है। और सत्रहवीं क्वेश्चन पे आते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन पूछता है कि अपभ्रंश कला में मुख्य मुखाकृतियां, अपभ्रंश कला में मुखाकृतियां हैं एक चश्म, डेढ़ चश्म, सवा चश्म, सभी तरह की। तो अपभ्रंश शैली में ज्यादातर सवा चश्म की मुखाकृतियां बनाई गई, तो हम ज्यादातर वाला लेते हैं। तो इसमें ऑप्शन में सवा चश्म है तो सवा चश्म को क्लिक कर देते हैं। तो अपभ्रंश कला में मुख्य मुखाकृतियां जो बनी वो सवा चश्म बनी। और अठारहवें क्वेश्चन पे और लास्ट क्वेश्चन पे देखते हैं कि ये पूछता है मुगल संबंधित है, मुगल सरदार चित्र का चित्रकार कौन है? ये जो मुगल सरदार है ये चित्र है, और इस चित्र के चित्रकार कौन है? अनूप चिंतन, अनूप चित्तर, मीर हासिम, होनहार और मोहम्मद नादिर। ये चार ऑप्शन है और पूछा जाता है कि मुगल सरदार नामक चित्र या मुगल सरदार चित्र के चित्रकार कौन हैं? तो इसके जो मीर हासिम है, मीर हासिम ने मुगल सरदार नामक चित्र बनाया था, चित्र बनाया था। तो अठारहवां क्वेश्चन, मुगल सरदार चित्र के चित्रकार मीर हासिम है। तो दोस्तों मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें और इसको इसको शेयर जरूर करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद मेरी लेटेस्ट वीडियो तुरंत आप तक पहुंचे इसके लिए बेल आइकन दबाएं। Thank you for watching my video.